असलाम आलेकुम मैं तजमुल सर इस वीडियो में हम स्कैर रूट्स को डोनने के लिए दूसरा मेथड पढ़ेंगे जो दूसरा मेथड है वो है फाइदिंग स्कैर रूट्स थ्रू रूपीटिड सब्ट्रैक्शन इसमें आपने एक नंबर को सब्ट्रैक्ट करना है बार बार लेकिन किस नंबर को और कौन से नंबर सब्ट्रैक्ट करने है उस नंबर को आपने सब्ट्रैक्ट करना है जिस नंबर के आपने स्कैर रूट्स निकालने है और कौन से number subtract करने है आपको odd natural number subtract करने है तब तक जब तक ना उस number का value हमें 0 ना मिले ठीक है यह हम बाद में देखेंगे पहले आपको यह एक important चीज याद रखनी है The sum of first and odd natural numbers is equal to n square यह एक formula है यह आप से कहा रही है कि अगर आपको पहले n odd natural numbers का sum करना होगा तो उसके लिए आपके पास यह formula है n square where n is number of terms और odd numbers कौन से numbers होते है odd numbers वो numbers होते है जिने हम exactly 2 से divide नहीं कर सकते है अगर आपको कोई कहेगा पहले 3 odd numbers का sum करके दीजे आप क्या करोगे 1 plus 3 plus 5 is equal to 8 ठीक है यह तो आसान है लेकिन अगर आप से कोई कहेगा पहले 50 odd natural numbers का sum करके दीजे तो आप क्या करोगे आप करोगे 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus 11 plus 13 plus 15 लेकिन यह बहुत time consume करेगा आपका ठीक है इसको आसान बनाने के लिए यह आपके पास formula है where n is number of terms अब मैं आपको इसकी example दिखाऊंगा मैं लूँगा पहले 5 odd natural numbers start 1 से होता है ठीक है एक फिर आएगा 3 फिर 5 फिर 7 फिर 9 मैंने पहले 5 odd numbers लिए हैं ठीक है अब मुझे इनका addition करना है इनका add करना है मुझे हम क्या करेगे commonly हम क्या करते हैं 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 7 प्लस 9 लेकिन हमें यहाँ पे formula यूज़ करने वो क्या है n square ठीक है अब n क्या है number of terms यहाँ पे कितनी terms है 1, 2, 3, 4, 5 किजिए 5 और इसका अपना square that is 25 इसका जो add करके value आएगा न वो आएगा 25 इसी तरह मैं लूँगा पहले 3 odd numbers का sum 1, 3, 5 इसका आएगा n square यहाँ आपका आएगा 3 square क्यूंकि number of terms कितनी है 1, 2, 3 यहाँ पे मैं comma रखता हूँ ठीक है तो आपका यह answer आएगा 9 ठीक है अगर आप देखोगे यहाँ पे भी आपका square number आ रहा है यहाँ पे भी square number आ रहा है 5 square, 3 square 5 square is equal to 25 and 3 square is equal to 9 अगर आप पहले 20 odd numbers का भी sum करोगे तो उसका answer भी आएगा आपका square number ही ठीक है इसका मतलब यह है कि हर कोई square number को हम represent कर सकते है as a sum of successive odd natural numbers starting from 1 हर किसी square number को हम express कर सकते है दिखा सकते हैं कैसे as a sum of successive odd natural numbers starting from 1 ठीक है